The Indian budget gamer यानी कि अब्दुल राशिद भाई के चैनल के ऊपर मैंने कुछ दिनों पहले एक हेडफोन्स की वीडियो देखी, जो कि किसी गेमिंग हेडफोन के ब्रांड से नहीं थे, बल्कि उन्होंने एक ऐसे हेडफोन्स के पेयर को रिव्यू करा जो कि जनरली वो लोग यूज करते हैं जो ऑडियो मॉनिटरिंग का काम करते हैं। तो इसीलिए आज हम चेकआउट कर रहे हैं वन ऑडियो की तरफ से। I believe कि ये वन ऑडियो प्रोनाउंस करते हैं, ना कि वन ऑडियो। तो उसकी तरफ से हम आज चेकआउट कर रहे हैं प्रो टेन जी नाम के स्टूडियो हेडफोन्स, जिनको आज हम गेमिंग हेडफोन्स की तरह यूज़ करके देखने वाले हैं। प्राइस की बात करी जाए तो एम आर पी मेंशन्ड है यहाँ पर two five zero four, two thousand five hundred and four rupees. मैंने इनको मंगवाया है two thousand four hundred and fifty rupees का, बट I believe कि सेल पीरियड्स में ये दो हज़ार से नीचे के भी जाते हैं, तो आप इनको under two thousand rupees headphones मानकर चल सकते हो। बॉक्स की पैकेजिंग आप देख सकते हो, सिल्वर कलर का बॉक्स है क्योंकि ये गोल्डन और सिल्वर एक्सेंट में आते हैं, काफ़ी सारे कलर्स में आते हैं। मैं अमेज़न का एफिलिएट लिंक छोड़ दूंगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप अपनी मनपसंद कलर का मंगवा सकते हो। और इसके ऊपर एक और स्पेशल बैजिंग भी है जो कि है ट्वेंटी फोर मंथ्स वारंटी, पर आप जब इनको रजिस्टर करोगे वन ऑडियो की वेबसाइट के ऊपर तभी मिलेगी वो एक्सटेंडेड वारंटी। और फुल डिस्क्लेमर, मैं इनको लगभग पंद्रह दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और जो बॉक्स है तभी इस तरीके का दिख रहा है क्योंकि मैं पहले ही खोल चुका हूँ इनको। तो सबसे पहले हेडफोन्स निकाल लेते हैं जो कि इस लेदराइट के पाउच में हमें देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पर भी सामने की तरफ वन ऑडियो की ब्रांडिंग है और इनको अगर आप ऐसे करके खोलोगे तो इसके अंदर से ये हेडफोन्स निकल आएंगे। पीछे की तरफ भी ये पूरे घूम जाते हैं ईयर कप्स, क्योंकि ये जैसा कि बॉक्स के ऊपर मेंशन्ड है सिंगल साइड मॉनिटरिंग के लिए भी यूज़ करते हैं लोग इसको। एक सेकंड इसको साइड में रखता हूँ एंड बाकी बॉक्स कंटेंट्स दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर एक user manual cum warranty paper मिल जाता है। उसके बाद हमें यहाँ पर एक पाउच में ऑक्स केबल मिल जाती है जिसके ऊपर एक बटन भी है। उसके अलावा यहाँ पर एक मॉनिटरिंग केबल भी मिल जाती है जो कि आप अपने ऑडियो इंटरफेस में लगा सकते हो और इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह को भी मॉनिटर कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो। फिफ्टी रुपीज़ रिफंड का कूपन मिल जाता है जो कि आप इसको क्लेम कर सकते हो अमेज़ॉन पर इनको फाइव स्टार रेटिंग देकर, which is not a respectable move. मेरे हिसाब से ब्रांड्स को ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। ये रहे हेडफोन्स जो कि I believe ऐसे खड़े हो जाएंगे अपने पैरों पर। तो अंदर की तरफ यहाँ पर आपको आर और एल की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है ईयर कुशन्स में, और यहाँ पर मेमोरी फोम तो नहीं लग रही है मुझे, जैसा कि आप लोग जानते हो मेमोरी फोम अगर हम दबाते हैं तो वो इजीली वापस नहीं आती है। सो दो सौ पैंतीस ग्राम का वेट हम बोल सकते हैं कि इन हेडफोन्स का है। थोड़ा सा on the heavier side consider किया जाता है। आपने देखा होगा मैंने चैनल के ऊपर हाइपर एक्स के और लॉजिटेक के ऐसे गेमिंग हेडफोन्स रिव्यू करे हैं जिनका वेट 170, 160 ग्राम्स के आसपास होता है, क्योंकि वो स्पेशली कंपेरेटिव खेलने के लिए, ई स्पोर्ट्स टाइटल के लिए, जहाँ पर आपको घंटों घंटों इनको अपने सर के ऊपर पहन कर रखना होगा, वो उस हिसाब से लाइट वेट बने होते हैं सो that आपको बिल्कुल भी डिस्कम्फर्ट ना हो उनको यूज़ करते समय। लुक्स के मामले में मैं इनको डेफिनेटली एक फैशन स्टेटमेंट बोल सकता हूँ। I believe अगर आप एक क्लब में डीजे हो तो आपके गले में ये बहुत सुंदर लगेंगे। तो I think कि उस नज़रिए से अगर हम देखते हैं तो वाकई में ये काफ़ी फ्लैशी और एक फैशन स्टेटमेंट लग रहे हैं। बट गेमर्स के हिसाब से अगर मैं बोलूँ तो मैं लुक्स को उतने अच्छे मार्क्स नहीं दूंगा, क्योंकि एक तो कोई भी आरजीबी एलिमेंट नहीं है इसके अंदर, जैसा कि जनरली लोग गेमिंग हेडफोन से एक्सपेक्ट करते हैं। क्वालिटी के हिसाब से जो प्लास्टिक्स यूज़ हुए हैं उनकी फिट एंड फिनिश तो वाकई काबिल तारीफ़ है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हो ये मैकेनिज़्म भी बहुत स्मूथली काम कर रहा है और काफ़ी स्टर्डी भी फील होता है। ये ऐसा लगता है कि अपनी जगह पर काफ़ी टाइम तक ये होल्ड रखेगा अपने हेडबैंड्स को। बट अगर मैं बात करता हूँ प्लास्टिक की क्वालिटी की तो वो मुझे थोड़ी सी ऑन द एवरेज साइड लग रही है। बुरी तो नहीं मैं कहूँगा, क्योंकि वाकई में दिखने में जो फिनिश है, जो फिट है पूरे के पूरे हेडफोन्स की, वो काफ़ी प्रोफेशनल लग रही है, काफ़ी डिटेल्ड लग रही है। तो मेरे हिसाब से जितना इनका वारंटी पीरियड है उतना टाइम तो ये निकाल ही लेंगे अगर आप इनको यूज़ करते हो लंबे समय तक भी। हेडफोन्स के ऊपर किसी भी तरीके के वॉल्यूम कंट्रोल्स या फिर प्ले पॉज कंट्रोल्स नहीं मिलते हैं। सिर्फ दो जैक्स हैं यहाँ पर, दो पोर्ट्स हैं। एक ये थ्री पॉइंट फाइव एम एम वाला स्टैंडर्ड हेडफोन जैक है और एक ये बड़े वाला पोर्ट है जिसका साइज I think six point five M M होता है if I am not wrong, जिसके अंदर ये वाली केबल लगाकर आप ऑडियो मॉनिटरिंग के लिए इसको यूज कर सकते हो। इनके वेट को ध्यान में रखते हुए मैं बहुत लंबे समय तक इनको कैरी नहीं कर पा रहा था। अब जैसे कि मैंने आपको बताया, मैं पंद्रह दिनों से इन्हें लगातार as a daily driver use कर रहा हूँ, फिर चाहे वो म्यूजिक लिसनिंग के लिए हो या फिर अपने गेमिंग के टाइम पर या फिर वीडियो एडिटिंग के टाइम पर। एंड मैं आपको सिर्फ एक ही बात बोलना चाहूँगा इसकी ऑडियो क्वालिटी के लिए, mind blowing. I am blown away guys. मैंने सच में सिर्फ एक दो हज़ार रुपये के हेडफोन से इतनी तगड़ी ऑडियो क्वालिटी एक्सपेक्ट नहीं करी थी, या फिर मैं कहूँ ऑडियो क्वालिटी एक्सपेक्ट नहीं करी थी। बहुत ही तगड़ा बेस है, अगर आप बेस लवर हो जस्ट गो फॉर देम। आपको दूसरा कोई हेडफोन सोचने की भी नीड नहीं है अगर आप म्यूज़िक लिसनिंग के टाइम पर बेस बहुत ज़्यादा पसंद करते हो तो। पर ऐसे बहुत कम हेडफोन्स होते हैं जो बेस हैवी होने के बावजूद भी वोकल्स में, हाइज में और मिड्स में काफ़ी अच्छा बैलेंस मेंटेन करके रखें। बट वहाँ पर भी वन ऑडियो का ये जो हेडफोन है ये शाइन करता है एंड ये बहुत अच्छे से हाइज एंड मिड्स में भी अपना बैलेंस बना के रखता है एंड बहुत ही अच्छा अमेजिंग म्यूजिक लिसनिंग एक्सपीरियंस है। बट क्योंकि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं इसको as a gaming headphone use करने की, इन्होंने मुझे बिल्कुल भी निराश नहीं किया है। खासकर आप जानते हो कि मैं कैंपेन गेम्स खेलता हूँ बहुत ज़्यादा, तो चाहे मैंने इनको अपने डुअल सेंस से अटैच किया प्ले स्टेशन फाइव में गेम्स खेलते वक्त या फिर अपने पीसी में अटैच किया पीसी गेम्स खेलते वक्त, हर गेम में मुझे बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस मिला। और वहीं अगर मैं बात करता हूँ कंपेरेटिव टाइटल्स में, ई स्पोर्ट्स में इनके यूजेज को लेकर, तो वहाँ पर एक चीज़ जो आपको दिक्कत करेगी वो है इनका वेट। बट अगर मैं साउंड क्वालिटी की बात करता हूँ तो वहाँ पर भी आपको ये हेडफोन्स निराश नहीं करेंगे। ई स्पोर्ट्स में भी ये हेडफोन्स की जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, स्टीरियो सेपरेशन भी अच्छी है आपको लेफ्ट्स एंड राइट्स अच्छे से पता चलेंगे कि किधर से फुटस्टेप्स आ रहे हैं या गन फायर्स आ रही हैं। तो अगर मैं अपने ऑडियो लिसनिंग एक्सपीरियंस के बेस पर इनको आउट ऑफ टेन मार्क्स देना चाहूँगा तो मैं दूंगा a solid eight out of ten guys, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप लोग जानते हो मुझे, कूडोस टू OneOdio इतना बेहतरीन काम करने के लिए। 50 एम एम के ड्राइवर्स हैं ये इन दोनों ईयर कप्स में, जो कि बहुत अमेजिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं। ऑडियो क्वालिटी अच्छी होना एक चीज़ है, पर उसके अलावा जो इनकी ग्रिप होती है आपके हेड के ऊपर वो बहुत सॉलिड होती है, बहुत ही स्नग होती है एंड उस वजह से भी साउंड लीक की प्रॉब्लम भी थोड़ी सी मिनिमाइज हो जाती है और उसके साथ साथ जो इमर्शन होता है ऑडियो सुनते वक्त वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो एक ये क्वालिटी भी मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा, बट यही क्वालिटी आगे चलकर हम डिस्कस करेंगे कि कैसे प्रॉब्लम भी बन गई थी मेरे लिए। तो बॉक्स के ऊपर इसकी तीन ऐसी क्वालिटीज़ मेंशन थी जो जनरली आप लोगों को गेमिंग हेडफोन्स में देखने के लिए नहीं मिलेंगी। सबसे पहले ये कि जो इसके ईयर कप्स हैं वो पूरे के पूरे 360 रोटेटेबल है, यानी कि आप बाहर की तरफ भी इनको मोड़ सकते हो। एंड ये चीज़ भी जनरली उन्हीं को काम में आएगी जो ऑडियो मॉनिटरिंग का काम करते हैं, स्टूडियो में म्यूज़िक प्रोडक्शन में काम करते हैं। गेमिंग में इस फीचर का यूज़ नहीं है। दूसरी चीज़ शेयर पोर्ट। शेयर पोर्ट का मतलब ये होता है कि आप हेडफोन्स के अंदर ही दूसरे हेडफोन्स कनेक्ट कर सकते हो, सो that एक ही ऑडियो सोर्स से आप दो पेयर्स ऑफ हेडफोन्स में सेम ऑडियो राउट कर सको, दे सको। और ये फीचर भी ऑनेस्टली स्पीकिंग गेमर्स के काम का नहीं है, बट एक फीचर मुझे ऐसा लगा जो इनको काफ़ी पोर्टेबल बना देता है, जो कि है इनका पूरी तरीके से फोल्डेबल होना। जैसा कि आप देख सकते हो ईयर कप्स यहाँ से तो फोल्ड हो ही जाते हैं और यहाँ से भी फोल्ड हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप इनको पूरा का पूरा फोल्ड करके ये छुटकू सा ऐसा बना सकते हो, जिसकी वजह से इसको कैरी करना बहुत ईजी हो जाता है। और ये one of those few headphones है जिनके साथ जो कैरी पाउच मिला हुआ है, मैंने उसको काफ़ी ऑफन यूज़ किया। इसके अलावा जो दो सबसे बड़े ड्रॉबैक्स लगे मुझे इस हेडफोन के, वो है इनका ग्रिपी नेचर। जैसा कि आप देख रहे हो, ये जो हेडबैंड है ये काफ़ी स्टिफ है और जब आप इसको अपने सर पर पहनते हो तो काफ़ी अच्छे से ये ग्रिप कर लेते हैं आपके सर को और कानों को, जो कि अच्छी चीज़ है इन अ वे। साउंड लीक की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है उससे और आपको बेटर ऑडियो सुनाई देती है। बट बहुत ज़्यादा समय तक, बहुत लंबे समय तक पहन के रखने में वो अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। एक तो इनका वेट भी थोड़ा ज़्यादा है और ऊपर से बहुत टाइट फिटिंग होती है इनकी, तो ये एक कंसिडर करने वाली चीज़ है, खासकर अगर आपका सर बहुत बड़ा है, आप एक बिग ब्रेन <laughs> इंसान हो तो आपको ये चीज़ थोड़ी सी कंसिडर करनी पड़ेगी। दूसरी चीज़ ये कि इनके अंदर कोई भी RGB एलिमेंट नहीं है, जो जनरली आजकल गेमर्स, हर तरीके के गेमर्स पसंद करते हैं। तो अगर मैं यूजेबिलिटी फैक्टर की बात करता हूँ, जिसमें आ जाती है इसकी बिल्ड क्वालिटी और इसका कंफर्ट, उस हिसाब से भी मैं इसको सेवन आउट ऑफ टेन देना चाहूँगा। और लुक्स के हिसाब से हम मार्क्स नहीं देते हैं, वो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लो। और तो कितने मार्क्स दोगे एक बार मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, अगर इस वाले हेडफोन को लुक्स में से मार्क्स देने होंगे आउट ऑफ टेन।
तो इस वक्त जो आप ऑडियो सुन रहे हो वो एक अनएडिटेड ऑडियो सैंपल है, वन ऑडियो के अटैच्ड माइक्रोफोन के साथ रिकॉर्ड होने वाला। कमरे में कोई भी बैकग्राउंड नॉइज़ नहीं है क्योंकि दिल्ली में विंटर्स हैं तो पंखा भी नहीं चल रहा है और मैं ये रात के समय रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो गली से कोई ट्रैफिक की आवाज़ भी नहीं आ रही है। एक बार मुझे आप लोग कमेंट करके बताओ क्या ये ऑडियो पॉडकास्ट या फिर वॉइस ओवर्स के लिए आपको यूजेबल लग रही है या फिर नहीं, क्योंकि मैंने इनको पहले यूज़ करके देखा है गेम चैट्स में, तो जो भी लिसनर्स थे दूसरे एंड पे उन्होंने इस माइक की आ, कोई मुझे ऐसी कमी नहीं बताई है, उनको काफ़ी क्लियर ऑडियो आ रही थी एंड मेरा भी यही एक्सपीरियंस है। एंड अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर मैं इनको आउट ऑफ टेन मार्क्स देना चाहूँ तो मैं a solid six out of ten दूंगा।
So this is it guys, ये था मेरा रिव्यू वन ऑडियो की तरफ से आने वाला प्रो टेन जी स्टूडियो हेडफोन्स, जिनको हमने एक गेमिंग हेडफोन्स की नज़र से जज किया है, गेमर की नज़र से जज किया। एंड I think कि अगर आप इनके साथ जाते हो बीइंग अ गेमर तो आप डेफिनेटली एक काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट अचीव करोगे दो हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट के अंदर। और हाँ, अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हो कि मैं किन हेडफोन्स को नेक्स्ट टेस्ट करूँ, नीचे कमेंट कर देना एंड मैं ट्राई करूँगा कि मैं खुद से उसका ऑनेस्ट ओपिनियन लाने की कोशिश करूँ। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अडियोस।
तो यहाँ पर मैंने ढिल्लों साहब का गाना चला दिया है। तो जो कंट्रोलर वाला एंड है वो हेडफोन्स के अंदर लगेगा राइट वाले ईयर कप में, और ये वाला जो एंड है वो हम लगाएंगे फ़ोन के अंदर एंड हम इसी बटन को प्रेस करते हैं। जी हाँ, जैसा कि आप देख सकते हो ये मैंने कर दिया पॉज, ये मैंने कर दिया प्ले। तो इस तरीके से आप इनको कंट्रोल भी कर सकते हो अपने म्यूज़िक को, और इसी बटन से आप कॉल आंसर भी कर पाओगे, कॉल कट भी कर पाओगे। एक बार इस माइक की क्वालिटी भी आप लोगों को सुना देता हूँ।